चोब बात कर लेते हैं धंटेरस की और खपरे अभी तक की तरफ से आप सभी को धंटेरस तेवार की शुक्तामना जी हाँ देश भर में धंटेरस की दूम देखने को मिल रही है दुलं की तरह बाजार सचकर तयार हैं लोग खरिदारी भी कर रहे हैं क्योंकि आज के दिन खरि तयार है धंतेरस का तवहार है आज और आपको बता दें कि आज के दिन खरिदारी करना शुब माना जाता है आज के दिन लोग सोना चांदी और बरतन खरीदते हैं आज और कल यानि की 22 और 22 और को धंतेरस का तवहार बनाया जा रहा है धंतेरस की दिन सोने चांदे क्या भूशन और धातों के बर्तन खरीदने की परमपरा है कार्तिक मास की त्रेवदर्शीती थी 22 अक्टूबर यानने की आज 6 बच कर 2 मिनट से ही जो धंतेरस का जो शुब मोर्त है वो शुरू हो चाएगा देशवर में धंतेरस की दूम देखने को मिल रही है अलग अलग जगों के हाल भी हम आपको बताएंगे पलवल से दिनेश समवाद आता है और प्रदीब हमारे साथ जुड़े हुए हैं सबसे बहले पलवल करो कर लेते हैं दिनेश इस वक्त हमारे साथ मौजून हैं दिनेश बाजारों में किस तरह की रौनक देखने को मिल रही है धंतेरस का तेवार है आज और आज की दिन खरिदारी बेहत शुब मानी जाती है वैपारियों का क्या कुछ कहना आज के दिन कि राश्रत बताते हैं कि दिवाली से ठीक एक दिल पहले इस तरह की बार भी धूम धाम से मनाया जाता है पिछले बार कोरुना का भेता दो साल से जवाली के ने के भीटी रही कोरुना की वज़े से लोग और दर्थ के साय में के लिखने को रही नहीं में अप्टाई लेकि कि रोना के समकूर बाता है कि बरतन या जो परीदा शुमाने का पर दोबारा आएंगे पानी पत से प्रदीप हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्रदीप किस तरह का माहल बाजार में आप देख पा रहे हैं गंतेरस का तवार है आज और बाजारों में किस तरह से लोग करने के लिए वैपारियों का क्या कुछ कहना है कि बिल्कुल देखिए धन तेरस दिवा दिपावली का तिवहार हो और खरीदारी के हम बात न करे तो बेमानी होगी इस वक्त हम परताब बजार में यहां पर देखे इस शोरूम से आप अंदाजा लगा सकते कि यहां पर जो खरीदारों की बेड़ जुटती जा रही है क्योंकि धन तेरस पर जो तमाम लोग है वो चाहें ज्वैलरी खरीदते हो या बरतन खरीदते हो कुछ नहीं चीज़े खरीदते हैं तो आप यहां पर भी देख सकते हैं कि सुबह से जो कश्टमर है वो अलग-अलग शोप पर आ दन तेरस को इसलिए बोले जाता है दन तेरस के दिन हम अपने दुलो रूज दे करेठाब को भी दिखाई देगी और लोग शुप दिन मान दे इस दिन की कुछ ने कुछ सोने चांदी के आभोशन करीदे हम जो यहां पर वैपारी है उन से भी पूछने की कोशिश करेंगे सर आम दिनों के मुकाबले अब किस्टमर कैसा है बजार का महुल कैसा है बहुत अच्छा है मैं सबसे पहले आप सबको दंतिरस की बहुत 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 बदाई देना चाहूंगा दिपावली की शुब काम ने देना चाहिए बैया दूज बहुत अच्छा दिन है प्रमात्मा दिया से आज कुछ काम निकला है बजार में अब ठीक अच्छा है आज दिपावली के दिन अफसर भेया लूग आ रहे हैं दंतिरस की देना चाहूंगा बिए और भी हम ग्रहक है उन से बाच्चित करने की गोशीर जाते हैं मैं ओन मत्याओर ठरस है आज क्या खरिदारी करने के लिए कितना शुब मानदेश नेलों मैं जैसे लक्समी पूजन करते हैं मैं एक मैलाओं के बारे बोलूंगी बहुत music ने बाद में पहले मилли वीद्ध लक्समी होती है उसको भी हैने औरत कोई एक लक्समी की तरह पूजा जाए बहुत सी महिलाएं बहुत प्रेशान है लेकिन है और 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 यदी तेरस हैं आज में थोड़ा साथ चांदी या गणेश की तस्वीर और लक्समी पुजन पर में बहुत सारी बरतन वगएरा खरीदना चाहूंगी और इस जो जीस दुकान पर हम बैठे हैं तीस में तीस साल से हमें हमारे जो बुकान दार हैं बहुत अच्छी पर करके यह तो देखे खुशी है लोगों के चाहरे पर और कस्टमर्स की संक्या से अब लगा सकते कि शुक दिन मानते हैं इसको और खरीदारी जो है आम दिनों के मुकाबले वो परियों में खुशी का महल में बापर देखने को मिल रहा है पलवल में स्थी के डासूं के सांदी के हम अच्छी की दिवाली है किस तर पड़ी से किस्तना वुना की हीज़ा है आज आज पर करें लोगों के अच्छार में बाव यह आते हैं इसारी तरफन के जारी है पर देखने को मिलें लोगों में उच्छा है क्योंकि आज को दिन खरिदारी शुब मानी जाती बहुत बहुत शुक्रिया देने इस्टमाम जानकारी और BEACH करने लिए तो जमकर लोग खरिदारी कर रहे हैं जैसा की पानीपत से हमारे साथ जुड़े हुए है और जानकारी दे रहे थे प्रदीप एक तरह से देखा जाए तो धंतेरस में काफी शुब माना जाता है शुब सायोग भी इस बार बन रहा है कोरोना की वक्त बाजारों की हालत काफी खराब हो गई थी अब कोरोना के बाद के स्थिति अब कैसी नज़र आ रही है बिल्कुर देखे यहां के जो बाजार है वो काफी प्रशिद भी है और लेकिन करोना ने रोना खतम कर दी थी लेकिन अब देखे यहां पर जो बाजार है वो पूरी तरह से सजे हुए है कस्टमर के इंतजार में अलाकि धीरे धीरे जो यहां पर मैं दिखाना चाहूँगा कि एक पर दिखाए उस तरफ जो कस्टमर है जो लगातर बजार में आ रहे खरीदारी कर रहे है तो यह एक अच्छा मोका है दुकानदारों के पास क्योंकि लंबे समय जो इनका बीता था यहां पर वो काफी बु लग रहे है रोनक देखकर कि वो दूर होगी और जी बिल्कुल प्रदीप और जी चले प्रदीप एक तरह से देखा जाए तो अब कोरोना का वक्त था बाजारों से रोनक चली गई थी अब वापस से बाजारों में रोनक लोटी और कहीं ने कई वैपारी भी अब इससे तो प्रशासन की तरफ से कोई वैवस्ता क्या वहाँ पर की गई है? कहीं ना कहीं थोड़ी सी चूक है क्योंकि देखे करोना का खत्रा हलाकि बहुत कम हो चुगा लेकिन तला नहीं है बिल्कुल लेकर पार्किंग को लेकर भी कई बार लोगों को दिक्कत होती है बाजार में भीर बढ़ेगी तो पार्किंग की ववस्ता भी ठीक होनी चाहिए कि इसे लेकर पहले से ही तयारी की जाती है को अपनी यहां गलियों में पार कर देते हैं सडकों पर पार कर देते हैं जिसके वज़े से एक एववस्ता यहां पर फैल जाती है जिसकी यहां पर पर परशासन के एक हलकी सी चूक यहां पर दिखाई दे रहे कि किस परकार से एववस्ता है इसकी तरफ परशासन को ध्या तो देना होगा जी क्योंकि आज तो धंतेरस का वक्त है शाम तक और भी भीड़ होगी क्योंकि शुब मोहुर्त में लोग खरिदारी करने के लिए पहुंसते हैं तो वैवस्था पहले से कठीक करने होगी चुले तस्वीरे आपने दिखाई लोगों से बातचीत की बहुत बा शुक्रिया प्रदीब तमाम जानकारी और बातचीत करने के लिए